T20 World Cup को लेकर Team India ने अपनी तैयारियों को शुरू कर दिया है आपको बता दें कि भारतिय टीम उस्टेलिया पहले भी पहुँच चुकी है और Team India पर्थ में इस वक्त प्रक्टिस करती में नजर आ रही है Team India को 23 October को होने वाले पाकिस्तान के साथ मुकाबले से पहले चार warm-up matches खेले हैं जिसमें दो official matches होंगे जहां 17 October को Australia के साथ और 19 October को New Zealand के खिलाब Team India मुकाबला खेलेगी इसके अलावा 10 और 12 October को Team India जो है एक official warm-up matches की series के लिगी जहां पर भारते टीम के खिलाडी पर्थ और साथी और साथी और साथी और साथी और साथी और साथी ओपनिंग बलिबास केल रहूल का एक वीडियो शोचल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है इस वीडियो की बात करें तो केल रहूल और विराट कोली दूनों ही लंबे छक्के लगाते हुए नजर आ रहे हैं विराट कोली इस दोरान और अस्टेलिया में प्रेक्टिस करते हुए और नैट पर पसीना बहाते हुए नजर आ रहे हैं साथ ही विराट कोली की वीडियो को देकर फैंस का क्याना है कि विराट अब गेंद बाजों की खबर अच्छी तरीके से लेने वाले हैं इसके लावा आपको बता दें कि टीम इंडिया की मिडल ओर परले बाज सूर्य कुमारी आदव ने भी तैयारियों को लेकर बातचीत की उन्होंने बी सी सी की तुवारा जारी किये एक वीडियो में कहा कि हम लोग यहाँ पर पहले महौल को समझने का परयास कर रहे हैं इसके लावा उन्होंने मौसम को लेकर भी बातचीत की उन्होंने कहा कि दिन के समय में बड़ा अच्छा और आनदित मौसम होता है इसके लावा शाम के समय में देखने लायक होता है और हम इसी मौसम को और इसी एंवर्मेंट को समझ करके अपने प्रैक्टिस कर रहे हैं टीम के लिए पूरी तरीके से समर्पित हो गए वराल आपको बता दें कि भारतिय टीम के खिलाड़ी इस वक्त पसीना भाते वे तो नज़र आ रहे हैं लेकिन अब ये तैयारिया कितनी मजबूत होती हैं तो देखने वाली बात क्योंकि फैंस को इंतजार है कि 15 सालों से जो वर्ल कप का सूका है वो इस साल रोई शर्मा की कप्तानी में खत्म हो जाएगा क्या कुछ आपकी राय है कमेंट करके जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक शेर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें नमस्कार